हेलो फ्रेंड्स, चलिए देखते हैं कुछ Google Drive के कुछ बेसिक सेटिंग्स। सेटिंग्स का बटन यहाँ पे है, बिल्कुल टॉप पे देखिए, इसको क्लिक कीजिए आप, आपको यहाँ ऑप्शन मिल जाएगा सेटिंग्स, इस पे क्लिक करते हैं। देखिए ज़्यादा सेटिंग्स है नहीं यहाँ पे, जस्ट अ फ्यू सेटिंग्स। पहले दिखता है आपको स्टोरेज, क्योंकि ये फ्री जीमेल अकाउंट की ड्राइव है तो आपको पंद्रह जी बी मिल रही है। आपने कितना स्पेस ले यूज़ कर चुके हो ये दिखा रही है आपको, और ये भी आपको दिखाएगी यहाँ पे कि ये जो आपने स्पेस यूटिलाइज किया है किस चीज़ पे किया है। अगर मैं इसको क्लिक करूँ तो देखिए यहाँ पे आके खुल गया है, और ये स्टोरेज के बेसिस पे डिसेंडिंग ऑर्डर में ये फिल्टर भी हो गया है कि आपने 65 MB का एक वीडियो रखा है आपने यहाँ पे, 17 MB का एक पीडीएफ फाइल रखा है आपने। तो इस तरह आप अपने स्पेस को चेक कर सकते हो और चाहो तो यहाँ से आप डिलीट कर पाओगे। ये पहला सेटिंग था। दूसरा सेटिंग कन्वर्ट अपलोड्स, ये बड़ा इंटरेस्टिंग सेटिंग है, इसके बारे में हम आगे वाले वीडियोस पे डिटेल में देखेंगे। इसका मतलब क्या है, अगर आप माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल का कोई भी फाइल आप Google Drive पे अपलोड करते हो तो जो एक्सेल की साइज़ है, सपोज टेन के बी, हंड्रेड के बी, वन एम बी, वो साइज़ कंज्यूम हो जाएगी। अगर आप ये बटन क्लिक करते हो तो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल वाली फाइल ऑटोमेटिकली गूगल शीट के फॉर्मेट में कन्वर्ट हो जाएगी। बिल्कुल जो जो सेटिंग्स आपके माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में है सब चीज़ें वहाँ पे आ जाएंगी। बेनिफिट क्या है, आपका साइज ज़ीरो के भी बन जाएगा। अगर वो सौ एम बी का भी एक्सेल फाइल हो और अगर आपने ये बटन क्लिक कर दिया है और आपने अपलोड किया है माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल की किसी भी फाइल को, तो वो गूगल शीट बन जाएगी विद ज़ीरो के बी। तो इसको हम हमेशा ऑन रखेंगे ताकि हम ना अपना स्पेस ड्राइव का बच जाए। नेक्स्ट है डेंसिटी। ये आपके ऊपर है, आप किस तरह देखना चाहते हो। ऑप्शन है कंफर्टेबल, मतलब कुछ फैला फैला सा दिखेगा आपको, कोजी ज़रा सा ज़रा सा वो एक के साथ जुड़ा हुआ दिखेगा, कंफर्टेबल और कम्पैक्ट मतलब एक दूसरे के साथ जुड़ा हुआ दिखेगा। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं कंफर्टेबल पे क्लिक कर दूं और मैं डन करूं और मैं अपने माई ड्राइव पे जाता हूं तो देखिए ज़रा सा ये फैला हुआ आ गया। ये बेसिक सेटिंग है, इसमें ज़्यादा कुछ है नहीं। सो, आपका ये आपके ऊपर डिपेंड करता है आप इसको किस तरह रखना चाहते हो। suggestions, ये एक लास्ट ऑप्शन है। इसका मतलब क्या है, मैं आपको क्लिक करके दिखा देता हूँ पहले तो। तो मैंने क्लिक कर दिया, अब देखिएगा मेरे ड्राइव में कुछ चेंजेस हुआ होगा। देखिए क्या हुआ, पहले मेरा जो ड्राइव था यहाँ से स्टार्ट हो रहा था, ये नेम कुछ फोल्डर के नाम है, ये ऊपर का रिबन नहीं बना हुआ था। ये क्यों आ गया कि जो मैं लेटेस्ट अभी किसी फाइल पे काम कर रहा था वो ऊपर दिखता है आपके यहाँ पे। तो अगर आपको चेक करना हो कुछ लेटेस्ट फाइल जिस पे आप काम कर रहे थे तो आप यहाँ से चेक कर सकते हो।
पर अगर आ, मैं आपको सजेशन दूँ, ये आप ना ही करें तो बेटर है, क्योंकि आपके पास एक रीसेंट टैब ऑलरेडी आपके पास अवेलेबल है, वही फाइल यहाँ पे भी दिखेंगी, इनफैक्ट और ज़्यादा फाइल दिखेंगी। और इसका एक और डिसएडवांटेज क्या है, काफ़ी जगह ले लेती है। तो आज आपके पास चार फोल्डर्स है, फ्यूचर में आपके पास 10, 20, 50 फोल्डर्स होंगे, तो ये काफ़ी नीचे स्क्रॉल करना पड़ेगा। तो ये सजेशन रहेगा कि इसको आप जाके ऑफ कर दीजिए। देखिए जैसे मैंने ऑफ किया, आपका जगह काफ़ी बढ़ चुका है। देखिए और क्या है देख लेते हैं, नोटिफिकेशन। तो ये बेसिकली अगर कुछ अपडेट मिल रहा है आपको Google Drive में, आपके पास एक नोटिफिकेशन आ जाएगा। आप चाहो तो क्लिक कर सकते हो ताकि आपके पास अपडेट्स आ जाए, नए नए फीचर्स Google Drive में, तो आप इसको क्लिक कर सकोगे। मैनेज ऐप्स, ये क्या है? जैसे कि गूगल डॉक्स, अगर आप कोई भी माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस वर्ड डॉक्यूमेंट खोलते हो तो बाय डिफॉल्ट ये गूगल डॉक्स फॉर्मेट में खुलेगी। तो यहाँ पे लिखा है यूज बाय डिफॉल्ट। अगर आप चाहते हो गूगल डॉक्स पे ना खुले, आप इसको अनक्लिक भी कर सकते हो। तो यहाँ पे कुछ उन्होंने डिफॉल्ट ऑप्शन दे दिया है, आप चेक कर लीजिए आपके लिए कौन सा रेलेवेंट है। और ये प्रेफरेबल यही रहेगा कि आप गूगल की फॉर्मेट पे ही रखिएगा, क्योंकि एक तो वो कंज्यूम नहीं करती है स्पेस, और दूसरा वो ऑटो कन्वर्ट करके वो आपके लिए वो डॉक को ओपन कर देगी। सो, इस वीडियो में यहाँ तक हमने बस सीखा इसके सेटिंग्स। आगे आने वाली वीडियो में हम और भी बहुत सारी चीज़ें देखेंगे। Thank you friends.